कि हम लोग त्यारी कर रहे हैं और इसमें में आप लोगों को जो APS में भी इंपोर्टेंट है वाइरस वाइर्ट्स प्रायों सेंड लाइकेंस के बारे में क्योंकि हम NCRT को कवर कर रहे हैं तो NCRT से जो टॉपिक बचा हुआ था हमारा तो आज वह एक उनिट जो पहली सिंपल दे रहे हैं विटिक करने जो है आपका लाइकेंस के बारे में मैंसल नहीं किया था और कुछ ऐसे लर ऑर्गनिस्म ठीक है ऐसे लर बोला जाता है आपका वाइरस वायरेट्स और प्रायों स्कॉप यहां पर ब्रीफली इंटेडूस करा गया है इनके बारे में बताय जिससे बोला जाता है जो खाम वहरा एक है यह सब होता है और अभी आप लोग जानते हैं कि वाइरस से ही जो है यह जो भी कॉल्ड वहरा लगता है डिजीज होती है अब वाइरस टिट फू नॉट फाइंड प्लेस इन क्लास्पेक इसंस ते आर नॉट कंसिडर टूली ठीक है अब आपके मैं में भी क्वेशन होगा कि वीडियो टेकर ने इसको क्यों नहीं इंक्लूट किया यह अपने फाइव किंडम क्लास्पेशन में तो यह जो है उस समय इसको लिविंग कहा जाए या नॉन लिविंग कहा जाए क्योंकि यह दोनों के करेक्टर रखता है अगर आप इसको आफ यह एंडिस्टेंड लिविंग एस तो जो जोनिस्म देट है वे सेल स्टेक्चर ठीक है ट्रूली इंको नहीं का जा सकता है जैसे तो वाइरस और नॉन सेल और क्रेक्टराइज बाय है इनकी जो लिविंग सेल ले उसके बाहर क्या होता है एक इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर मिलता है ठीक है तो इनके अगर आप डाइग्राम देखें यहां पर इस तरह से ठीक है यह बुक में आप देख लीजिएगा इसमें सिंपल इनका स्ट्रक्चर दे रेका एक तो टीमवी का दे रेका और बैक्टर फेस का मैंने आपको पहले ही बताए हुआ है जब भी आप त्यारी करते हैं जितने भी डाइग्राम वगर दी गए है बाइलोजी में उनको अच्छे से आपको देखना होता है उनसे भी क्वेश्चन बन जाता है ठीक है तो यहां पर बैक्टरियो फेस वायरस अभी आ जाए गास में जो बैक्टरियों क तो रैप्लीकेट थेमसेल किलिगंद्व ओस्ट ठीक है एक बार जब एक बार लीप्र लाईति किसी भी फोस्ट को ठीक है तो उसकी अफ्री का यूज करके इसकी सेहल का यूज करके अपने आपको रैप्लीकेट करते थाम तीकिप एंपने संख्या बढ़ाते हैं और हम जो बोट्यू काओ वायरस लिफिंग नौौनलिए ठीके अभ आप वायरस को लिबिंग कहेंगे यह लेकिन अभी आप जानते हैं कि यहने क्या कहा जाता है एकहने क्नेक्टिुनिंग कहा जाता है दोनों लिभीग और लिविंग काई के प्र answer को कैसे आप इनको crystal crystal कर सकते हैं के crystals बना सकते हैं इसे नों लेविंग ठीक उनको रुखा जा सकता है लेकिन living body में जैसे यह जाते हैं वहाँ पर एपको अजिक्तिन है कि दोनों के बीच का करेक्टिंग लिंश हो गया और इसमें देखेंगे कि जो नेम वाइरस है आपका ठीक है तो नेम वाइरस तैट मीन वैनम जी कहां से आया है वर्ड वैनम से आया है और यह किस ने दिया था आपका डिमिट्री वानोस की ठीक है चोटे एक्सामस में जो बुछ आता है 1892 में इन्होंने रिकाउजनाइस किया कि कुछ मैक्रोब्स ह ऐसे जो करता है मॉजाक डिसीस अप टोबेको और इस वेर फांट वी प्लड दैन बेक्टेरिया विकाउस थो बैक्टेरिया प्रूंस एपर ओप्रूफ फिल्टर से भी पार हो जाते हैं इसलिए इसलिए बैक्टेरिया से भी इसमाल होते हैं एक जोगा पारे में हाई 1898 में क्या क्या डेम श्टिट इन्होंने एक सेटग क्या इंफेक्टिट प्लांट्स को तॉपे-को इन्फाइब करते है थे एल्ती प्लांट्स में उन्को कहा जया कहा फ्रूट एस कंटेजियम वेनम फ्रूडम इंफेक्सियस लिविंग फ्रूट एक फ्रूट का पतला रहा है उन्हें जो इंफेक्ट करता था हेल्टी लीव्स को फिर इस्टेनले ने क्या किया 1935 में इनको आप क्रिस्टलाइस करसकते ह liability क्रिस्टल्स होते है अऊटसाइड था हो यह उच्सटल्स सकते हैं आपका लिविंग सेलसं मैं जब जैंगे तो अब्लिगेट पेरा सेट होते हैं याने की मेंली फिक्स होस्ट पर ही यह जो है अपना लाइब को शर्वाइब कर सकते हैं ठीक है एक ही जोस्ट के अंदर ओप्लिगेट कि अब्लिगेट पैरसाइट की वारे में आपने पढ़ाई है अब आगे दिखे आप प्रोटीन्स की बात कर रहा है वायलस ऑलसो कंटेन जनेटिंग मेटियल डैट कुड बी आधर डीने और तो यहां पर आपको समझना होगा कि इन में जनेटिंग मेट्रियल भी मिलता है और वायरस अंका इस्ट्रक्चर की बात करें तहाए वायर Daarस is नुग्यूब पोटीनि एंदे जनेटिंग मेटलइडइलồiड इनफक्सूस ठीकई नुग्ली ड्यू पॕिंद बार की कॉवरिंग प्रोटीन की है ठीकेत और अंदर से फजनेटिक मेट्रीन होता है इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें जोनों फिकर्स में दिखाए गया आपका ठीक है यह सिंगल इस्टेंड इसमार ने डबल इस्टेंड आरने है और आपका कैप सेट्स है ठीक है कैप समयर के बने अभी आजाएगा इसमें डिटेल लिंकी प्यायम अब चेरल मर कहें कि वौिस के हैं इंफएक्ट प्लांट को जो ynफेक्ट करते हैं वह सिंगल सेंड हैं प्लांट की कले सकता है ने हैं आद यह जो कल करते हैं बैक्टीडा को उननें गाजिदा है बैंटेरियос सब्केलिकर अवे σε प्रीछल एचरीके तरहा तरहा होगा कि जैसे पहले का न गांगा नदी का पानी बहुत सुध्त है जिसे माना जातव है वह सुध्त्ष प्रोटीन कोट जो है इसको हम कैपसिट कहते हैं इसमें चोड़ी चोड़ी यूनिट से मिलके बने होता है जिनको हम कैपसमर्स एक साथ नाम देते हैं ठीक है पूरा एक प्रोटीन के कोट को इसका कैपसिल नाम देंगे फिर जो चोड़ी चोड़ी यूनिट सामने देखे थी वो कैपसमर्स कहते हैं यह नुकलिक आसेट को प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं और यह किस ना फैसन में रेंज्ट होंगे यह होंगे है निकल में या पॉलिहटर डेक् सब्सक्राइब होते हैं यह डिजिस करते हैं मम्स इसमाल पॉक्स हर्प्स इन फैंजा एट्स इन हुमन और सब्सक्राइब है वायरेस इंप्लांट्स था सिम्टम कैन बी मुश्यक फॉर्मिशन ठीक है लीव डॉलिंग है करलिंग होती है यह अपने देखे होंगे यह यह है वेन क良रेंगे डॉफिंग सिंदिट है ठीक है यह सब किसकर एंग्जांपल ने रवाय्रस टीजिस के जो आपके है बस्कंत मगे जाते हैं इसके बाद हम पढ़ने जा है वाइराइट के बारे मेरें अब स्क्राइब में चिक है 1971 में टियो टेनर एक साइंटिस्त है ठीक है इन नया इंफेक्शियस एजिंट जो वाइरस से भी छोटा था ठीक है यह करता था पोटेटो इस्पंडल फाइबर आ सौरी पोटेटो इस्पंडल टीवर डीसीस ठीक है टीवर में डीजिस होती है नाम का भी पूछ लेता है इसलिए इसको वाइराइड बोलता है ठीक है विडाउट प्रोटीन ठीक है वाइराइड और आर ने जो होता है वह लोग मॉलीकर वेट का होता है ठीक है यह थोड़ा सा जन्रल आपको दे रिखे लेकिन इन से गभी एक दो नंबर की क्वेश्चन बन जाते हैं तो इसको आपने देखा होगा आजकल जो है ऐसे बुड़ापे में देखा होगा आपको मेली भूलने की मिमारी या क्योंकि जैसे कहता ना ब्रीन में प्रोटीन जबी कट्टा होने लगता है ठीक है ऐसे यह है तो यह भी आनिमल डिजीज है लेकिन यहां पर इस तरह से उसमें पुझ की जारी सेंटिस के द्वारा ठीक है तो इनका भी साइट जो है आपका वाइरस से छोटा है और इनको आप प्रैंस कहते हैं मोस्ट नोटेबल डिजीज कैस कॉस्ट बाइप्राइवन सार बोवाइन ठीक है स्पॉंजी फॉर्म इन सेफिलो पैथी बीसी ठीक है इसमें इसमें इसे के समान है उसी के जैसे एफेक्ट एकने को मिलते हैं जो मैट काव डिजीज में देखने को मिलते हैं तो यह आप से पूछा जा सकता है ठीक है दो एक्जांपल आपको दियें कुछ भी बूचा जा सकता है इसमें से लाइकेंस तो आप बहुत पढ़ चुके हैं पहले भी ठीक है लाइकेंस इजीली में समस्तना हो कि आप लोग कर लेंगे इसको लाइकेंस में आपका सिंबर्टिक असोशेशेशन होता है किसका आपका फंजाई और एल्गी का ठीक है अपने पार्टनर को देता है यानि अल्गी को देता है उसके साथा से भोजन मनाता है तो दोने खटे साथ में रहते हैं इसको हम सिंबायोसिस के नाम से जाते हैं आगे आप फर्दर चेप्टरेस में इसको डिटेल में बढ़ेंगे तो एक लिए असोशेशन होता है और लाइकिन इसके अलावा आपका बहुत अच्छे निकेटर प्लिशन के ठीक है पॉलेशन अंडिकेटर होते हैं कहीं पे भी प्रदूशन वगर होता है जैसे सेहर हो में आपको लाइकिन देखनी कोई नहीं मिलेगा जंगल में जायेंगे बहुत साथ लाइकन लगे रहे यूनिट कंप्लीट होगी है एंट सी आर्टी में और आगे में वीडियो लाता रहूंगा मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में थेंक यू